Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2018 में आई हुई horror short film other side of the box को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। ये मूवी आपको देखने को मिल जाएगी यूट्यूब पे ही, तो आप उसको एक्सप्लेनेशन के बाद देख सकते हो। यहाँ पे हमारी मूवी की शुरुआत होती है और हमें कपल को दिखाया जाता है जो किचन में खाना बना रहे होते हैं और काफी ज्यादा लवी डवी एटमोसफेयर हो रहा होता है वहाँ पे। जिसके बाद जब वो ये सब कर रहे होते हैं उसके बीच में ही उनके घर का दरवाजा का घंटी बजता है और उसमें से जो हस्बैंड होता है वो जाके दरवाजा खोलता है और वहाँ पे उनका एक पुराना फ्रेंड होता है जो आया होता है उनके घर पे और उसको देख के उसकी जो वाइफ होती है वो थोड़ा सा देख के लग रहा है कि ऑकवर्ड हो गई है। यहाँ पे उसके बॉडी लैंग्वेज से हमें ये भी लग रहा होता है कि हो सकता है कि ये वाइफ जो है उसमें और वो जो फ्रेंड आया है उनके बीच में कुछ ऑकवर्ड सा मोमेंट्स रह चुका है जिसको वो यहाँ पे अवॉइड करना चाह रही है। तो वो अपने हस्बैंड को बोलती है कि वही देखे दरवाजे पे उसको क्या चाहिए। इसके बाद जो हस्बैंड होता है वो उस फ्रेंड को घर के अंदर इनवाइट करता है और यहाँ पे उस फ्रेंड के हाथ में एक बड़ा सा बॉक्स होता है। देख के लग रहा है कि वो उनके लिए किसी तरह का एक प्रेजेंट लेकर आया है। यहाँ पे जो हस्बैंड होता है उसको लग रहा होता है कि हो सकता है उसका जो दोस्त वहाँ पर आया है वो बेसिकली अपोलोजाइज करने के लिए आया है वहाँ पे जो पहले हुआ होगा इंसिडेंट उसको लेके। मगर यहाँ पे जो फ्रेंड होता है वो बहुत ही वियर्ड तरीके से एक्ट कर रहा होता है। जिसके बाद वो जो फ्रेंड होता है वो अपने दूसरे वाले जो हस्बैंड होता है फ्रेंड उसको बोलता है कि वो जो प्रेजेंट लेकर आया है उसका जो बॉक्स है वो उसके सामने ही उसे खोले। जिसके बाद जो हस्बैंड होता है वो उस प्रेजेंट को खोलता है और डब्बे के अंदर कुछ भी नहीं होता, इंस्पाइट कि उसमें कुछ होना चाहिए या रिफ्लेक्शन के थ्रू ही चाहे कुछ दिखना चाहिए, मगर उसके अंदर इतना ज्यादा अंधेरा होता है कि उसके अंदर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होता कि तभी उसका जो फ्रेंड होता है वो सॉरी बोलता है और वहां से चला जाता है। और ये जो उसके फ्रेंड का एक्शन होता है इसको देख के जो हस्बैंड है वो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज लग रहा होता है। उस बॉक्स के अंदर अभी भी हस्बैंड जो होता है वो देखने की कोशिश कर रहा होता है मगर उसके अंदर उसको कुछ नहीं दिख रहा होता। तो उसको और ध्यान से देखने के लिए वो एक टॉर्च निकालता है और उसके अंदर लाइट डालने लगता है जिससे कि उसको दिखाई दे कि बॉक्स के अंदर क्या है, मगर तब भी उसको उसके अंदर कुछ नहीं दिख रहा होता। जिसके बाद वो एक पेन उठाता है और उसको उस बॉक्स के अंदर उसको डालता है, मगर उसको उसके अंदर जब पेन जाता है तब भी उसको कुछ आवाज नहीं आती। जैसे कि अगर वो पेन डालेगा उसके अंदर तो कभी ना कभी उस बॉटम पे जाके डब्बे के वो हिट होगा तो आवाज आएगी, वैसी कोई भी आवाज नहीं आती उसको। तभी उसको अचानक से याद आता है कि प्रेजेंट के साथ एक कार्ड भी आया था। तो यहाँ पे जो उसकी वाइफ होती है वो कार्ड निकाल के पढ़ने लगती है। उस कार्ड के अंदर लिखा हुआ होता है कि उसने अभी तक खुद डिसाइफर नहीं कर पाया है कि चल क्या रहा है एग्जैक्टली, मगर चाहे जो भी हो जाए उसको इतना समझ में आया है कि उस बॉक्स के सामने से अपनी नजरें वो दोनों कभी ना हटाएं। और जैसे ही अचानक हस्बैंड वापस बॉक्स की तरफ अपनी नजरें घुमाता है तो देख के वो एकदम हॉरिफाइड हो जाता है कि उसके अंदर से थोड़ा सा उसको दिख रहा होता है कि जैसे एक आदमी उस बॉक्स से बाहर देख रहा है। ये चीज होने के तुरंत बाद ही हस्बैंड जो होता है वो अपना फोन उठाता है और उसी फ्रेंड को फोन लगाने लग जाता है उससे पूछने के लिए कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, मगर कॉल कनेक्ट नहीं होती।
यहाँ पे उसकी जो वाइफ है वो बोलती है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो लोग उस आदमी के ऊपर से अपनी नजर नहीं हटाएंगे, क्योंकि उन्हें नहीं मालूम कि अगर वो ऐसा करते हैं तो आगे क्या होगा उनके साथ। मगर दोनों को इतना ज्यादा क्यूरियोसिटी हो रहा होता है कि दोनों डिसाइड करते हैं कि वो दोनों एक साथ तीन सेकंड के लिए अपनी नजरें हटाएंगे उस आदमी पर से। मगर तीन सेकंड के बाद जब वापस वो लोग उस बॉक्स की तरफ देखते हैं तो उस आदमी की इस बार फिंगर्स दिख रही होती हैं और देख के लग रहा है कि वो डब्बे से बस बाहर ही आने वाला है। और इस चीज के चलते उन दोनों को रियलाइजेशन हो जाती है कि अगर उन्होंने इस बार नजरें हटाई तो वो जो आदमी है उस बॉक्स के अंदर वो पक्की तरीके से बाहर आ ही जाएगा। तभी अचानक से देख के लग रहा है कि वो जो आदमी है उस बॉक्स के अंदर उसने अपना मुंह खोला है और वो यहाँ पे बोलता है कि सिर्फ और सिर्फ वो जो हस्बैंड है उसको अलाउड नहीं है कि वो घर छोड़ के बाहर जाए। मगर यहाँ पे जो हस्बैंड है उसको उसकी बातों पे विश्वास नहीं हो रहा होता और उसको जानना ही होता है कि क्या चल रहा है एग्जैक्टली वहाँ पे। इसी चीज के चलते वो बोलता है कि वो घर से बाहर जाएगा, अपनी गाड़ी लेके उस फ्रेंड के घर जाएगा और उससे पूछेगा कि सारी चीजें जो हो रही हैं वो क्यों हो रही हैं। इसलिए फाइनली वो अपनी गाड़ी लेके निकल जाता है अपनी वाइफ को उस आदमी के सामने ही छोड़ के जो उस पे से अपनी नजरें नहीं हटाएगी। जब वो रास्ते में ड्राइव करके जा रहा होता है तो वो दोबारा से उसी फ्रेंड को फोन लगाता है और इस बार फाइनली उसकी कॉल कनेक्ट हो जाती है। यहाँ पे उसका जो फ्रेंड होता है वो खुद बहुत ज्यादा टेरिफाइड लग रहा होता है और एकदम से गुस्से में आ जाता है जैसे उसको मालूम चलता है कि वो जो हस्बैंड है उसने अपनी वाइफ को अकेले छोड़ दिया है घर में और उसने नजर अपनी नहीं रखी हुई उस बॉक्स के ऊपर। वो यहाँ पे अपने फ्रेंड पे चिल्ला चिल्ला के बोल रहा होता है कि उसने अपनी वाइफ को अकेले उस मैन के साथ क्यों छोड़ दिया है, क्योंकि उसने अपनी नजरें हटा दी उस बॉक्स में से, तो अब कुछ ना कुछ बहुत ही भयानक होने वाला है। और फाइनली वो ये भी बोलता है कि अब जब वो घर से बाहर आ गया है तो चाहे कुछ भी हो जाए वो वापस अब उस घर में नहीं जाएगा। ये सब सुनने के बाद जो हस्बैंड है वो बहुत ज्यादा घबरा जाता है अपनी वाइफ को लेके, तो वो फाइनली डिसाइड करता है कि कुछ भी हो अब वो अपनी गाड़ी घुमा के वापस अपने घर जाएगा अपनी वाइफ के पास। जब वो फाइनली अपने घर पे पहुंचता है तो उसके घर में पूरा अंधेरा छाया हुआ होता है। वो टॉर्च की मदद से अंदर जाता है और उसको घर पूरा अंधेरे में मिलता है और साथ ही साथ उसका घर बहुत ही बुरे स्टेट में होता है। यहाँ पे उसको अपना घर तो बहुत ही बुरे हालत में दिख रहा होता है, मगर उसकी वाइफ भी उसको कहीं नहीं मिल रही होती। और जब वो घर के अंदर होता है तो उसको कुछ आवाजें आ रही होती हैं बेसमेंट में से। वो बेसमेंट की तरफ जाता है और उसको पहचान में आ जाता है कि वो जो आवाजें आ रही हैं वो उसकी वाइफ की हैं जो बेसमेंट में से आ रही होती हैं। जिसके बाद वो अपनी वाइफ को आवाज लगाता है मगर उसको कोई रिस्पॉन्स नहीं आता, तो वो डिसाइड करता है कि वो टॉर्च हाथ में लेके बेसमेंट की तरफ जाएगा। और जब फाइनली वो बेसमेंट में पहुंच जाता है तब उसको दिखाई देता है कि वो जो क्रीपी आदमी था, मतलब वो जो आदमी डब्बे के अंदर था, वो बेसमेंट में नहा रहा होता है। मगर अचानक ही देखते ही देखते वो आदमी गायब भी हो जाता है। इस चीज को देख के जो हस्बैंड है वो बहुत ज्यादा डर जाता है और बेसमेंट से निकलने की कोशिश करने लगता है। मगर वहाँ पे अचानक से देख के लग रहा है कि बेसमेंट का जो एंट्रेंस का दरवाजा है वहाँ पे और लोग आ गए हैं जिन्होंने उसके बाहर जाने का रास्ता ही ब्लॉक कर दिया है। और इस बार जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो जो आदमी डब्बे में था जो इस बार नहा रहा होता है वो उसके पीछे खड़ा हुआ होता है काफी ज्यादा उसके पास। और इस बार जब वो उस आदमी से अपनी नजर हटा के वो जो सामने स्टेयर्स पे लोग खड़े हुए होते हैं उनके तरफ देखता है तो वो नोटिस करता है कि वो लोग इस बार उससे ज्यादा पास आके खड़े हो गए हैं।
मतलब ये हुआ कि जिस पे से भी वो नजर हटा रहा है वो चीज उसके ज्यादा पास आ जा रही है, तो उनको दोनों चीज को रोकने के लिए वो अपनी नजरें दोनों में से किसी पर से भी नहीं हटा पा रहा है। मगर दोनों तरफ नजर रखना उसके लिए एक तरीके का इम्पॉसिबल टास्क ही है। कैसे ही इंसान आगे और पीछे दोनों तरफ एक ही साथ नजर रख पाएगा। अचानक से हम देखते हैं कि जितनी भी लाइट्स होती हैं घर की सारी अंधेरे में आ चुकी हैं, सब बंद हो चुका है, पूरा घर अंधेरे में है। और इसमें इस मोमेंट पे हमें मालूम चलता है कि अब वो जो हस्बैंड है वो दोनों में से किसी को भी नहीं देख सकता, ना उन ग्रुप के लोगों को ना उस आदमी को जो नहा रहा था उसको। और मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। अगर आपको इस शॉर्ट फिल्म की एक्सप्लेनेशन पसंद आई है then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.